जी अस्सलाम वालेकुम। तमाम सभी हजरात का तहे दिल से इस्तकबाल। आज की Sunday live मैं इस वक्त हैदराबाद शहर में हूँ और माशाल्लाह हैदराबाद के बड़े माशाल्लाह प्यारे साथी हमारे को मिलने आए हैं इधर। तो फिर भी अल्लाह का फजल करम है कि हमारा Sunday live का सिलसिला रुका नहीं है। तो आज का Sunday live ख़ास तौर पे आने वाले महीने शाह रमज़ान की इस्तकबाल के सिलसिले से हमने किया है कि ताकि आप तमाम हमारे मुफ्ती सबील साहब की इस बेहतरीन सेशन को ज्वाइन कर कर बहुत सारी ज़रूरी दीनी मामलात हमारे जो रमज़ान के तहत होती है उसके हद तक आप लोग सुने, समझे और ज़रूर अमल में लाएँ। तो मैं हमारे सबील भाई से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ही खुद इस सेशन की कुरान की तिलावत करके इस सेशन को शुरू करें। तो बहुत ही बहुत शुक्रगुजार हमारे मुफ्ती सबील साहब का जो ये सेशन नंबर टू इस महीने शाबान में ले रहे हैं। जी सबील भाई, ओवर टू you.
जी डॉक्टर साहब, अगर कोई और साथी हैं तिलावत कर सकते हैं छोटी तो ठीक है, नहीं कर सकते तो मैं ही कर लेता हूँ।
जी एक सेकेंड, हाफिज साहब जो, अच्छा और कौन हजरात हैं जो कुरान की तिलावत कर सकते हैं? जो मुझे हैंड रेस कर दें तो मैं उनका हैंड वो कर लूँगा। जी एक सेकेंड। जी मोहम्मद इम्तियाज़ साहब करेंगे, कौन करेंगे? ज़फ़र सईद कौन करेंगे बताइए कुरान की तिलावत? क्योंकि मैं दरअसल सफ़र में हूँ ना, तो मुझे एग्जैक्टली नहीं दिख पा रहा है कि कौन एग्जैक्टली तैयार है।
आ, मोहम्मद रफ़ीक साहब करेंगे भैया।
ओके रफ़ीक भाई आप शुरू कर दो।
जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब।
जी वालेकुम अस्सलाम।
नाश, नाश्ता कर रहा था अभी मैं।
जी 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 अभी आप कर लेंगे कि मुश्किल है?
मैं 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 ही कर लेता हूँ डॉक्टर साहब। रफीक साहब कर सकते हैं या कोई और कर सकते हैं तो ठीक, नहीं तो मैं कर लेता हूँ।
जी जी मुफ्ती साहब आप ही स्टार्ट कर ले और नहीं आप ही कर लें मुफ्ती साहब, आपका ही सही रहेगा इंशाअल्लाह।
ठीक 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 ठीक,
ओके।
बस एक मिनट रुकिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम।
हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल-मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब आवाज़ क्लियर है या कोई और साथी?
जी क्लियर है।
अच्छी बात। कोई और साथी हैं जिनसे मैं कम्युनिकेट कर सकता हूँ? समीर भाई कौन है?
जी जी, अपने मुफ्ती साहब, मेरी मेरी आवाज़ आ रही है आपको? बताइए, कोई आपकी आवाज़ क्लियर है?
जी आ रही डॉक्टर।
आप कंटिन्यू करें जी।
अच्छा, दरमियान में अगर आप नहीं रहे तो समीर भाई से कम्युनिकेट करें, किससे कौन है?
नहीं, समीर भाई भी मेरे साथ है। दरमियान में अल्लाह ना करे कोई चीज़ अगर डिसकम्युनिकेट हो तो आपको हम हम लोगों को मैसेज कर देंगे।
अच्छा
आप, आप कंटिन्यू करें इंशाअल्लाह।
अच्छा, ठीक ठीक ठीक।
ओके।
नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिहि, औ कमा क़ाल अलैहि अस्सलातु वस्सलाम।
तमाम जुड़े हुए साथियों का खैर मकदम है, इस्तकबाल है। अहलन व सहलन मरहबा, खुश आमदीद मैं तमाम साथियों को करता हूँ और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से ये उम्मीद करता हूँ कि हमारा ये जुड़ना दीन की फ़िक्र को लेकर और हमारी स्पिरिचुअलिटी को और रूहानी तक़वियत को बढ़ाने के लिए अल्लाह ताला को ज़रूर बे ज़रूर हमारा ये जुड़ना पसंद आएगा और अल्लाह ताला हमसे हमारी इस कोशिश से ज़रूर बे ज़रूर इंशाअल्लाह ताला राज़ी होंगे। और रमज़ानुल मुबारक के महीने के अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला ने हम तमाम को जो मुहैया फरमाया है उसकी वजह ही यही है कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में पूरा एक महीना रोज़ा रख करके इंसान की स्पिरिचुअलिटी को और रूहानियत को अल्लाह ताला बंदे की रूहानी तरबियत करते हैं, उसकी रूह को ग़िज़ा अता फरमाते हैं। रोज़े के और बहुत सारे मकासिद हैं, जैसे रोज़ा रहने से, भूखा प्यासा रहने से इंसान को भूख क्या चीज़ है, फ़क्र क्या चीज़ है, फ़ाक़े जिन लोगों के घरों में गुज़रते हैं उन पर क्या बीतती है, एक भूखा इंसान क्या कुछ चीज़ों से गुज़रता है, इन सारी चीज़ों का एहसास रोज़े की बरकत से अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। और जिस्मानी जो फ़ायदे हैं रोज़े के, वो हमारे डॉक्टर साहब और बाशरा जो डॉक्टर्स हैं, शरीयत के पाबंद हैं, वो हमसे ज़्यादा जिस्मानी क़ुव्वत इंसान को क्या मिलती है, कैसे उसका डेट प्लान एक पूरे महीने का होता है और उसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं, कैसे उसकी इंजन की सर्विस होती है, ये सारी चीज़ें हमारे डॉक्टर साहिबान इस पर बाकायदा लिटरेचर्स लिखे गए हैं, उससे हम पढ़ सकते हैं, फ़ायदा उठा सकते हैं इंशाअल्लाह। अगर आगे कभी मौका हुआ तो इंशाअल्लाह उस बारे में तफसीलात आपके सामने डॉक्टर साहब रखेंगे इंशाअल्लाह, या मैं रखूँगा, जैसे भी मशवरा होगा, जो भी होगा इंशाअल्लाह।
अभी हम हमारा जो जुड़ने का मकसद है istaqbaal e ramzaan, Ramzan का इस्तकबाल और रमज़ान को वेलकम करना। रमज़ान के ताल्लुक़ से चंद बातें अर्ज़ करने से पहले मैं आज हम किस टॉपिक पे बात करेंगे इस पर एक थोड़ी सी सरसरी निगाह आपके सामने दौड़ा दूं इंशाअल्लाह, फिर असल बात शुरू करेंगे। रमज़ान मुबारक के महीने के शुरू होने से पहले शाबान का महीना अल्हम्दुलिल्लाह अब चल रहा है और इससे पहले का महीना रजब का महीना गुजर चुका और आने वाला महीना रमज़ान मुबारक का महीना है। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो रमज़ानुल मुबारक के शुरू होने से एक दो दिन पहले डॉक्टर साहब से मशवरा करके रमज़ान कैसे गुजारना है और रमज़ान की मुकम्मल फजीलत क्या है और रमज़ान के जो औकात हैं उसको कैसे फ़ायदा उठा लेना है, उस बारे में अगर अल्लाह ने चाहा तो एक सेशन रमज़ान से एक दो दिन पहले मैं लूँगा इंशाअल्लाह। अभी शाबान का महीना चल रहा है तो शाबान क्यों आता है और शाबान की फजीलत क्या है? istaqbaal e ramzaan, इस्तकबाल करने के लिए रमज़ान का, रमज़ान के महीने का शाबान का महीना आया है। इसके ताल्लुक से दो चार बातें मैं आपके सामने रखूँगा। उसके बाद इंशाअल्लाह रमज़ान मुबारक में नेकियां कैसे हासिल करना है और उसके फ़ायदे क्या हैं उस पर एक सरसरी निगाह में डालूंगा। शाबान के महीना अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि शाबान का महीना मेरा महीना है। इस शाबान के महीने की फजीलत को आप तमाम के सामने रखने के लिए और सारी इंसानियत को समझने के लिए यही बात काफ़ी है कि सरवर दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने को अपना महीना कहा और अपनी तरफ इस महीने की निस्बत की। किसी चीज़ की किसी चीज़ की तरफ जब जब निस्बत हो जाती है तो उस चीज़ का मकाम और मर्तबा बढ़ जाता है। जैसे दुनिया में लाखों करोड़ों मसाजिद हैं, लेकिन काबतुल्लाह शरीफ और मस्जिद हराम का, बैतुल्लाह का मकाम ही अलग है, इसलिए कि वो बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर है।
उस घर की निस्बत अल्लाह की तरफ हो गई। अल्लाह की तरफ निस्बत होने की वजह से वो तमाम मसाजिद से अफजल हो गई। तमाम मसाजिद में सबसे पहला पोजीशन, पहला मकाम बैतुल्लाह शरीफ का है, काबतुल्लाह शरीफ का है, इसलिए कि उस घर की निस्बत अल्लाह की तरफ हो गई। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा थे, आपके साथ रहने वाले थे, आपके साथी थे, आपकी सोहबत में थे, इसलिए सहाबा को सहाबा कहा जाता है। और एक अदना से सहाबी के मकाम को जिन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में देख लिया, सारे ताबईन तबे ताबईन जिन्होंने सहाबा की ईमान की हालत में ज़ियारत की उनको ताबईन कहते हैं, जिन्होंने ताबईन की ज़ियारत ईमान की हालत में की उनको तबे ताबईन कहते हैं। सारी दुनिया के उस ज़माने के बाद से, खैरुल कुरून के बाद से अब तक जितने अल्लाह वाले आए हैं और क़यामत तक आते रहेंगे, सब मिल करके एक सहाबी के मकाम को नहीं पहुंच सकते, इसलिए कि उनको एक पल की हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सोहबत नसीब हो गई थी, वो आपके सहाबा थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा थे। सहाबा का मकाम इसीलिए है कि इन सहाबा की निस्बत अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की तरफ थी। इसी तरीके से अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना है। रमज़ान की निस्बत भी इसीलिए ज़्यादा है, शाबान से बढ़कर है, और तमाम महीनों में सबसे अफजल महीना रमज़ान इसीलिए है कि उस रमज़ान के महीने की निस्बत अल्लाह की तरफ हो गई है। और इस शाबान के महीने की निस्बत अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपनी तरफ की है, तो इससे बढ़कर इसकी फजीलत के लिए और कोई बात समझाने के काबिल नहीं हो सकती। यही एक बात काफ़ी है। दूसरी वजह यह है कि इस शाबान के महीने में रमज़ानुल मुबारक के महीने की तैयारी की जाती है, इस महीने में रोज़े रखे जाते हैं, तरावीह की तैयारी की जाती है और रात में क़याम किया जाता है। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम आम दिनों में भी आपकी जो इबादत का लेवल था रात रात जागने का, कि अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम इतनी इतना क़यामुल लैल कर रहे हैं, इतनी तवील क़िरात कर रहे हैं कि सहाबी रसूल आकर के पीछे खड़े हुए हैं और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह बकरा मुकम्मल पढ़ ली।
और ये सोच रहे थे कि अभी रुकू करेंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सूरह बकरा मुकम्मल करके सूरह आली इमरान शुरू कर दी। इतनी तवील इबादतें और इतनी लंबी रकातें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की आम दिनों में, आम रातों में भी होती थी। तो जो ख़ास रातें हैं और जो ख़ास महीने हैं, इन महीनों में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पहले से ज़्यादा इबादतें करते थे। तो हमें भी अभी से कंटिन्यूटी बाकी रखने के लिए, रमज़ान मुबारक के महीने की तैयारी के लिए अभी से इबादत का एहतमाम शुरू करना होगा। इसको एक मिसाल से समझिए कि हमारे डॉक्टर साहब ने भी माशाअल्लाह कैप्सूल एकेडमी में कैप्सूल वीडियोस को एक्सप्लेन करते हुए आपने बात समझाई थी कि बादल आते हैं बारिश के नाजिल होने से पहले और वो बादल इस बात के इंडिकेटर्स होते हैं कि थोड़ी देर बाद बारिश होने वाली है और इसको जो किसान लोग हैं वो बहुत जल्दी समझ जाते हैं। और बारिश नाजिल होने से पहले काले बादल छाते हैं आसमानों में और उन बादलों के छाने से पहले ठंडी ठंडी हवाएं चलती हैं। ठंडी ठंडी पहले हवा चलती है। जो लोग experts हैं और खुसूसन जो किसान हैं, फार्मर्स हैं, वो इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि जब ठंडी हवाएं चलती हैं तो बादल आते हैं, वो हवाएं बादलों को लेकर के आती हैं, उनको खींच करके लाती हैं। और जब बादल आते हैं और काले बादल छा जाते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बारान रहमत नाजिल होती है। तो ये तीन स्टेजेस हुए, पहले हवा चलती है, फिर बादल आते हैं, फिर बारिश नाजिल होती है। उलमा फरमाते हैं कि रजब का महीना जो गुजर चुका वो हवाओं के चलने का महीना है और शाबान का महीना ये बादलों के छाने का महीना है। शाबान के माना ही फैलने के हैं, शाब से निकला हुआ है, इसके माना फैलने के हैं। इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के बादल फैल जाते हैं, आसमानों पर छा जाते हैं। और रमज़ान मुबारक का महीना जब आता है तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से खूब बारान रहमत, अल्लाह ताला की मोहब्बत की बरसात नाजिल होती है और कई करोड़ लोगों को वो बारान रहमत रमज़ान में जब नाजिल होती है तो जहन्नम से आज़ाद लिख देती है, जहन्नम से खलासी का परवाना रमज़ान मुबारक के महीने की बारिश नाजिल होते हुए कई लोगों को, करोड़ों लोगों को पाक कर देती है।
उम्मीद करता हूँ कि आपको बात समझ में आएगी। और एक और मिसाल से शायद बात ज़्यादा समझ में आएगी और इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो दिमाग में बैठेगी। वो ये है कि हमारे डॉक्टर साहब ने जो स्ट्रैटेजी हम तमाम को सिखाई है, मैं इसी स्ट्रैटेजी और इसी टॉपिक और इसी share market के से रिलेटेड जो मिसालें होंगी, एग्जाम्पल्स होंगे, वो आपको देने की कोशिश करूंगा, ताकि जिस लाइन से हम जुड़े हुए हैं उसी की बात हो तो बात ज़्यादा समझ में आती है। माशाअल्लाह हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो तीन तरह का इन्वेस्टमेंट करते हैं, एक सीड्स में और दूसरा सनफ्लावर्स में और तीसरा फार्मिंग्स में माशाअल्लाह। तो रजब के महीने को और शाबान के महीने को, रमज़ान के महीने को इसी मिसाल से समझिए कि रजब का महीना सीड्स के बोने का महीना है, बीज के बोने का महीना है। रजब के महीने में बीज ज़मीन में बो दिया जाता है, ज़मीन उसके लिए हमवार की जाती है, ज़मीन को तैयार किया जाता है और शाबान के महीने में पानी डाला जाता है और रमज़ान रमज़ान मुबारक का महीना हमारी उस खेती को काटने का महीना है। रजब में बीज बोया जाता है, शाबान में पानी सींचा जाता है, ये तीन स्टेजेस होते हैं फार्मिंग्स के। और जब खेती बिल्कुल तैयार हो जाती है तो रमज़ानुल मुबारक के महीने में अल्लाह ताला की तरफ से मगफिरत का सर्टिफिकेट हासिल करने का महीना है वो। और जो हमने पिछले दो महीनों में मेहनत की हुई होगी उस खेती के इनाम के पाने का ये आने वाला रमज़ानुल मुबारक का महीना होता है। एक और मिसाल समझिए, जब कोई मेहमान आता है, हमारा आज के इस सेशन का टॉपिक ही istaqbaal e ramzaan है। अगर कोई हमारे घर मेहमान आ रहे हों तो मेहमानों के भी स्टेजेस होते हैं। कुछ मेहमान आम किस्म के होते हैं, रोज़ाना दो तीन दिन में आने जाने वाले। कुछ मेहमान थोड़े से ख़ास होते हैं, वो एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में कभी चले आते हैं, तो उनके लिए उसी तरीके का इस्तकबाल और welcome उनको उसी तरीके से किया जाता है। और कुछ मेहमान ऐसे होते हैं जो वीवीआईपी होते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होते हैं, हमारे दिलों में उनका मकाम होता है, दिल में इज्जत होती है, दिल में वक़ार होता है। और जैसा मेहमान होता है उसी तरीके का उस मेहमान का इस्तकबाल किया जाता है, उसको welcome किया जाता है। जो रोज़ाना दो तीन दिन में, दो चार दिन में आने जाने वाला मेहमान है, वो आ गया, घरवाली से कहकर के चाय बनवा ली, कुछ बिस्किट, कुछ चोचो या समोसा जो भी मिला, बिस्किट जो भी थे उनको खिलाया पिलाया, उनसे थोड़ी देर बातें की, रुखसत हो गए।
कुछ मेहमान ख़ास होते हैं, वो आते हैं तो उन मेहमानों के लिए घर में बिरयानी बनाई जाती है, मीठा बनाया जाता है, उनको खिलाया जाता है, उनसे कहा जाता है कि आप अभी थोड़ी देर पहले ही तो आए थे, कुछ देर और हमारे घर रहिएगा, आपके रहने से हम तमाम घर के लोगों को खुशी होती है, आप दोबारा आइएगा। ऐसी गुजारिशें उनसे होती हैं। कुछ मेहमान जो वीवीआईपी होते हैं, कुछ ज़्यादा ही स्पेशल होते हैं, जो वो आ रहे होते हैं, या कोई हमारा ख़ास रिश्तेदार हो जो दुबई रहता हो, गल्फ रहता हो, यूरोप रहता हो, ऑस्ट्रेलिया रहता हो, कहीं भी रहता हो, वो एक साल दो साल बाद आ रहे हैं, तो उनके लिए कई दिन पहले से तैयारी की जाती है कि ख़ास मेहमान है, दूर से आ रहे हैं, बहुत दिनों बाद आ रहे हैं। उसी तरीके से उनका इस्तकबाल किया जाता है, उनको पिकअप करने के लिए एयरपोर्ट जाते हैं, कोई उम्रे से आ रहा है, कोई हज से आ रहा है, उसके एहतराम में एयरपोर्ट ड्रॉप करने भी जाते हैं, पिक करने भी जाते हैं। और जाना चाहिए, हो सकता है अल्लाह हमारे इसी मोहब्बत भरे अमल की वजह से अल्लाह ताला उम्रे की सादत भी नसीब फरमा दे। अल्लाह ने लिखा होगा किस्मत में, तो इस अदब की वजह से, हाजियों के एहतराम की वजह से, उनकी दुआओं के लेने के शौक़ की वजह से हो सकता है अल्लाह ताला हज की सादतें बार बार नसीब फरमाए। तो हाजियों से, मोतमरीन हजरात से जब वो आते हैं तो मोहब्बत से उनको मिलना चाहिए, उनसे दुआएं लेनी चाहिए। तो कोई ख़ास मेहमान जब आता है तो कई दिन पहले से उसकी तैयारी की जाती है और उनके रहने सहने का इंतज़ाम किया जाता है, उनका जो कमरा है उसको तैयार किया जाता है, उनके खाने की जो डिशेस हैं वो बहुत दिन पहले से मेन्यू बनाया जाता है कि इनको ये पसंद है, ये पसंद है, ये खिलाएंगे, ये खिलाएंगे, वो खिलाएंगे, और उनको इस इस जगह में पिकनिक के तौर पर ले जाएंगे, घुमाएंगे, फिराएंगे, माशाअल्लाह। इसी तरीके से ये रमज़ानुल मुबारक का महीना हमारा कुछ ख़ास मेहमान है, इसका इस्तकबाल कुछ ख़ास तरीके से अल्लाह तबारक व तआला करते हैं। और इस रमज़ानुल मुबारक के महीने के इस्तकबाल के लिए, इसको welcome करने के लिए अल्लाह ताला ने रजब के महीने ही से रहमत की, मग़फ़िरत की हवाओं को चला दिया होता है। शाबान का महीना आता है, बादल फैल जाते हैं, और जब रमज़ान मुबारक का महीना आता है तो इस रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला खूब मूसलाधार बारिश बरसाते हैं। देखिए, हमारे पास तीन दिन है, कल का दिन गुजरा हुआ, आज का दिन जो मौजूद है, और कल का दिन आने वाला फ्यूचर का दिन। जो गुजरा हुआ कल है उसके बारे में या तो शुक्र किया जा सकता है या पछताया जा सकता है, अगर खुदा न खास्ता गुनाहों में और गफलत भरी जिंदगी गुजर गई है गुज़िश्ता वाली, कल के दिन वाली।
तो नदामत होनी चाहिए, शर्मिंदगी होनी चाहिए, अल्लाह की तरफ अल्लाह की तरफ रुजू होना चाहिए। और अगर अच्छा गुजरा है, नेकियों में गुजरा है, अल्लाह को राज़ी करने वाले अमाल में गुजरा है, इबादत में गुजरा है, तो शुक्र होना चाहिए कि अल्लाह जो कुछ हमसे हो गया ये हो गया और आपने करवा लिया, हमारा कोई कमाल नहीं है, अल्लाह ताला को क्रेडिट देना चाहिए। और आज का दिन है, आज का दिन कुछ करने का दिन है, आज के दिन अमल किया जाएगा, आज के दिन काम किया जाएगा, आज के दिन खड़ा होया जाएगा और मेहनत की जाएगी। एक कल का फ्यूचर का दिन है, उस फ्यूचर वाले दिन को किसी ने नहीं देखा साहब। हो सकता है कल मिले, हो सकता है कल ना मिले। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया करते थे, मैं एक सलाम फेरता हूँ, दूसरे सलाम की गारंटी नहीं है। अल्लाह माफ फरमाए, ऐसे हालात हो गए हैं हमारे अमाल की वजह से, ऐसी बीमारियां आ गई हैं कि जवान जवान, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, अल्लाह ताला हम हमारे तमाम साथियों को उनकी उम्र में खूब बरकत अता फरमाए, लेकिन जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है साहब। आज है तो है, अगले पल क्या होगा किसी को खबर नहीं। रजब का महीना गुजर चुका, ये हमारा पास्ट है, अगर अच्छा गुजरा है बहुत खुशी की बात है, मुबारकबादियां आपको हों। और अगर खुदा ना खास्ता अच्छा नहीं गुजरा है, इसमें हमने कई नमाजें छोड़ दी, इसमें हमने फर्ज नमाजें छोड़ दी, इसमें हमने गफलत बरती, इसमें हमने अल्लाह को नाराज करने वाले काम कर दिए, इसमें हमने पूरी उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम में, पूरे आलम में किस दर्द से जूझ रही है और किस दर्द का सामना आलम इस्लाम को करना पड़ रहा है, और एक स्पेसिफिक रीजन के लोग कैसे एक एक दाने को तरस रहे हैं, कैसे एक एक पानी के खतरे को तरस रहे हैं, लाइनें लगाई जा रही हैं, उनके सामने उनके अपने बच्चे छोटे मासूम जिनका कोई कसूर नहीं, उनको खुदा हाफिज कह के उनकी पाक रूहें अल्लाह ताला से मुलाकात कर रही हैं। हमने उस दर्द को समझा नहीं, हमने अपने दिल में दर्द पैदा नहीं किया, हमें उनको हो रही तकलीफ का अगर एहसास नहीं है तो कहीं ना ही कहीं ना कहीं कुछ फॉल्ट हम में है साहब। तो अगर ऐसे गफलत में जिंदगी गुजर गई है तो अफसोस होना चाहिए, नदामत होनी चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन अख्ता खतीअतन औ अज़नब ज़ंबन सुम्मा नदिम।
फ़हुव कफ़ारतुहू, जिसने कोई गलती की या गुनाह उससे हो गया फिर उसके होने पर वो शर्मिंदा हुआ, तो ये शर्मिंदा होना भी उसके गुनाह का कफ़ारा हो जाता है। और अगर गुज़िश्ता दिन रजब का महीना बहुत अच्छा गुजरा है, इबादत में गुजरा है, तो अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना चाहिए, अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह आप इसको कबूल कर लें। आपने अगर कबूल नहीं किया तो चाहे जितना अच्छा हो बेकार है, अल्लाह आप कबूल कर लें और आपकी तौफीक से हो सका है, हम हमारे कोई कमाल की बात नहीं है। एक आज का दिन है, शाबान का महीना है, ये कुछ करने का वक्त है, ये कुछ करने का महीना है, इसमें करना है, सोचना ज्यादा नहीं है। एक आने वाला रमजान का महीना कल का दिन है, हो सकता है मिले, हो सकता है ना मिले। अल्लाह से दुआ यही होनी चाहिए कि अल्लाह हम तमाम को रमज़ानुल मुबारक का महीना अता फरमा, उसकी इबादतें अता फरमा, उसकी सहरियां अता फरमा, उसके इफ्तार अता फरमा। अल्लाह आप इफ्तार के वक्त कई लाख लोगों को जहन्नम से आज़ाद लिखते हैं। अल्लाह पूरे तीस दिन की इफ्तार में किसी एक दिन में मुझ गुनहगार का भी नाम शामिल फरमा। अल्लाह मैं गुनहगार हूँ, आप बड़े रहीम हैं, आप बड़े करीम हैं, आप माफ़ करने वाले हैं, आप अपने बंदों से बेइंतहा मोहब्बत करने वाले हैं। अल्लाह करोड़ों लोग आज इफ्तार से होंगे, करोड़ों लोग भूखे प्यासे होंगे, बहुत सारे लोगों का कोई तो अमल आपको पसंद आया होगा। अल्लाह आज मैं भूखा हूँ, प्यासा हूँ, सिर्फ आपके लिए हूँ। इसीलिए हदीस में अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हदीस कुदसी है जिसको अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम उसको हम तक पहुंचा रहे हैं। अस्सौमु ली व अना अजज़ी बी, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं रोज़ा मेरे लिए है और इसका बदला भी मैं खुद ही देता हूँ। इसलिए कि रोज़ा मेरे लिए है और तुम मेरे लिए भूखे प्यासे रहते हो, नमाज पढ़ रहे हो, इस बात का एहतमाल शक व शुबा ज़रूर हो सकता है कि किसी को दिखाने के लिए पढ़ रहे हो, हज कर रहे हो, उम्रा कर रहे हो, ज़कात अदा कर रहे हो, सदका दे रहे हो और अमल कर रहे हो। उन तमाम अमाल में हो सकता है थोड़ा सा शक व शुबा हो कि तुम किसी और को दिखाने के लिए कर रहे हो, लेकिन तुम रोज़ा रखते हो सिर्फ मुझे राजी करने के लिए, इसलिए कि बंद कमरे में तुम रहते हो, अकेले घर में तने तन्हा रहते हो, रेफ्रिजरेटर ऑन है, अंदर कोल्ड ड्रिंक्स हैं, ठंडा मशरब है, मशरूबात हैं और दूसरी ग़िज़ाएं हैं, ठंडा पानी उसमें रखा हुआ है, कोई तुम्हें नहीं देख रहा, लेकिन तुम कभी भी खोलकर उस पानी के कतरे को पीना तो दूर की बात है, मोहब्बत भरी निगाह से देखना भी पसंद नहीं करोगे, इस इरादे से खोलोगे भी नहीं रेफ्रिजरेटर। तुम्हारी ये अदा मुझे पसंद है, इसीलिए मैं कहता हूं कि रोजा मेरे लिए है, अस्सौमु ली, और इसका बदला भी मैं ही दूंगा। अल्लाह अकबर। कितनी कमाल की बात और कितनी मोटिवेशनल बात अल्लाह ताला ने हम तमाम को पहुंचाई है। अल्लाह कह रहे हैं कि मैं दूंगा, मैं मिसाल से आपको समझाऊं, अगर कोई फ़कीर, कोई मांगने वाला मस्जिद के पास खड़ा हो जाए और लोगों से मांगे, तो आने जाने वाले मुसल्ली एक, दो, पाँच, दस रुपए दे देते हैं। और अगर वही मांगने वाला साइल किसी महल्ले के बड़े के पास चला जाए और जाके उससे मांगे कि आप महल्ले के सरदार हैं, आप बड़े हैं, आपकी दो चार प्रॉपर्टीज हैं, आप तो बहुत ऊंची हस्ती हैं, आपकी इतनी डेली और एनुअल अर्निंग्स हैं, आप मुझे अपने हिसाब से दो। वो दो चार रुपए नहीं देगा, वो हो सकता है पाँच सौ रुपए दे दे, हो सकता है अगर ज्यादा ही दिल वाला हो पाँच सौ दे दे। इसी तरीके से महल्ले का बड़ा नहीं है, कोई बहुत बड़ा रईस है, पूरे शहर का रईस है, उस रईस के पास कोई मांगने वाला पहुंच जाए, वो अगर खुश होगा तो अपनी हैसियत के मुताबिक उसको नवाजेगा। यहाँ अल्लाह ताला कह रहे हैं रोजा मेरे लिए है और मैं इसका बदला दूंगा। अल्लाह अकबर। जब अल्लाह देंगे तो अल्लाह किस शान से देंगे और अपनी शान के मुताबिक देंगे, हम इस बारे में तसव्वुर नहीं कर सकते, इमेजिन नहीं कर सकते, हम सोच भी नहीं सकते, हमारी सोच वहां तक पहुंचती ही नहीं है कि अल्लाह क्या कुछ देंगे। अल्लाह अकबर। हमारी जो अक्लें हैं, हमारी जो सोच है, हमारी जो मेंटालिटी है और हमारी जो आंखें हैं, ये सब महदूद हैं। लाइट बंद हो जाए हम देख नहीं सकते, रात छा जाए, काली अंधेरी रात हो, हम देख नहीं सकते। हमें दोनों रोशनियों की जरूरत है। तो जब हमारी आंखें, हमारी आंखों की रोशनी महदूद है, हमारी सोच महदूद है, तो जब अल्लाह देंगे तो हम सोच भी नहीं सकते कि अल्लाह क्या कुछ देंगे। तो दोस्तों, रमजानुल मुबारक के महीने की आज ही से तैयारी शुरू कीजिए। ये शाबान का महीना है, बरकतों वाला महीना है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस महीने में पूरा पूरा महीना रोजा रखते थे। एक हदीस मैं आपको कोट करना चाहूंगा। हजरत उसामा रजी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, इरशाद फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हफ्ते दो दिन का रोजा रखते थे। इन दोनों दिनों में रोजे को कभी नहीं छोड़ते थे। मैंने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, मैं आपको देखता हूँ आप हफ्ते में दो दिन का रोजा कभी नहीं छोड़ते। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कौन से दो दिन? तो मैंने कहा, पीर और जुमेरात का रोजा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दो दिन ऐसे हैं जिसमें बंदों के अमाल अल्लाह के सामने पेश होते हैं। मैं इस बात को पसंद करता हूँ कि जब मेरा अमल अल्लाह के सामने पेश हो तो मैं रोजे की हालत में रहूं। और मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी महीने में इतना रोजे रखते हुए नहीं देखा जितना आप शाबान के महीने में रोजे रखते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वजह पूछी गई, सहाबा ने पूछा तो आपने फरमाया, रजब और रमजान इन दो अजमत वाले महीनों के बीच एक ऐसा मुबारक महीना है जिसे शाबान कहा जाता है, जिसकी फजीलत और बरकत से लोग गाफिल हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और ये भी फरमाया, इसी महीने में बंदों के आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं, इसीलिए मैं इस महीने में रोजा रखना पसंद करता हूँ, ताकि रोजे की हालत ही में मेरा अमल मेरे माबूद की बारगाह में पेश हो। औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। तो सुना आपने, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम पीर जुमेरात का रोजा रखते थे, हर पीर जुमेरात को रोजा रखते थे। तेरह चौदह पंद्रह हर महीने की चांद की तेरह चौदह पंद्रह जिनको अय्याम बीस कहते हैं रोजे रखते थे। शाबान का पूरा महीना रोजा रखते थे। रमजानुल मुबारक के महीने में पूरे रोजों के अलावा कोई ऐसा महीना नहीं होता था जिसमें आपने पूरे महीने के रोजे रखे हों, एक्सेप्ट शाबान का महीना, इसमें आप पूरा महीना रोजा रखते थे। हाँ, हमारे लिए एडवाइस ये है कि हम पंद्रह शाबान तक रोजे रखना चाहें तो रख लें, पंद्रह शाबान के बाद रोजे न रखें, ताकि आने वाले रमजानुल मुबारक के महीने की तैयारी जो कि फ़र्ज है उसका रोज़ा, उसकी तैयारी हो सके। कहीं ऐसा ना हो कि हम इस महीने के पूरे नफल रोज़े रख लें और तबीयत खुदा ना खास्ता कमज़ोर हो जाए और रमज़ानुल मुबारक के फ़र्ज़ रोज़ों पर उसका असर पड़े। अगर कोई तहज्जुद के लिए रात में तीन बजे साढ़े तीन बजे उठ जाए और साढ़े पाँच बजे तक जागता रहे और जब फजर का वक्त फ़र्ज़ का हो तो सो जाए, तो कुछ आया तो नहीं, गया ज़रूर, इसलिए कि फ़र्ज़ फ़र्ज़ थी, फजर थी, उसको पढ़ना चाहिए था। अगर तहज्जुद नहीं भी पढ़ता तो कोई पूछता नहीं कि तहज्जुद क्यों नहीं पढ़ी, इसलिए कि नफिल नमाज है। तो इसी तरीके से हमारे लिए ये एडवाइस है कि हम पंद्रह शाबान से पहले पहले जितने रोज़े रखना चाहें रख लें, लेकिन पंद्रह के बाद रोज़े रखने से परहेज करें, इसलिए कि रमज़ान की तैयारी उसमें करनी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा महीना रोज़ा रखते थे और वजह पूछी कि आप इस महीने में पूरा रोजा क्यों रखते हैं, तो आपने जो रीजन बयान फरमाया है वही मुझे आपके सामने पेश करना है। आपने ये वजह बयान फरमाई कि मैं इसलिए रोजा रखता हूं कि इस महीने में अल्लाह की बारगाह में हमारे आमाल पेश होते हैं। मैं चाहता हूं कि जिस महीने में हमारे साल के पूरे आमाल पेश हों, उस महीने में मैं रोजे से रहूं, मैं भूखा रहूं, मैं प्यासा रहूं, मेरी आ, अंदर के सारे डाइजेस्टिव सिस्टम को खाने की जरूरत हो, पानी की जरूरत हो, और मैं पानी ना पी रहा हूं और मैं खाने को ना छू रहा हूं, भूखा हूं, प्यासा हूं, प्यास की शिद्दत सता रही है, भूख की शिद्दत सता रही है, और अल्लाह ताला को मुझ भूखे पर रहम आ जाए, दोस्तों, आप इंसाफ से बताइए कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इन आमाल के करने की ज़रूरत नहीं थी। आप तो बख्शे बख्शाए थे। आपसे तो अल्लाह तबारक व तआला इतनी मोहब्बत करते थे, इतनी मोहब्बत करते थे कि आपको अपने दीदार के लिए मेराज पर बुलाया, मुलाकात करवाई, अपना दीदार करवाया, बुराक भेजा, हजरत जिब्राइल को भेजा, जाइए हमारे हबीब को लेकर आइए। अक्सा भिजवाया गया, अंबिया की इमामत करवाई गई, वहां से उरूज का सफर हुआ, आसमानों की बुलंदियों का सफर हुआ, अल्लाह से मुलाकात हुई। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तोहफा लेकर के गए, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। अल्लाहु अकबर। जब अल्लाह से मुलाकात के लिए जा रहे हैं तो क्या तोहफा लेकर के जा सकते हैं? इबादत का तोहफा लेकर गए। सारी जानी इबादतें आपके लिए, सारी माली इबादतें आपके लिए। अल्लाह अकबर। ये तोहफा लेकर के गए तो आपका तो ये मकाम है, आपका मकाम उरूज है, मेराज है। आपको भूखा प्यासा रहने की क्या जरूरत थी? उम्मत को सबक सिखाना था, उम्मत को बताना था कि जैसे मैं ये चाहता हूं कि मैं भूख और प्यास की हालत में रहूं और अल्लाह की बारगाह में मेरे अमाल पेश हों, तो मेरे उम्मतियों आप लोग भी भूखे प्यासे रहो और अपने पूरे साल के अमाल को अच्छे करो, ताकि अल्लाह की बारगाह में जब तुम्हारा, जैसे हमारा माशाअल्लाह डेढ़ हजार कंपनीज कुछ शरिया कॉम्प्लेंट हैं माशाअल्लाह, साथी उसको पहले चेक करते हैं कि कॉम्प्लेंट है या नहीं, उसके बाद ही इन्वेस्ट करते हैं। बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। अल्लाह ताला आपकी हलाल रोजी की कमाई की जुस्तजू को कबूल फरमाए। आप सब तकवे वाले हैं, अल्लाह से डरने वाले हैं। हमें हराम का एक लुकमा नहीं चाहिए, हमें हराम की एक पाई नहीं चाहिए। हम खुद भी हलाल खाएंगे, अपनी औलाद को भी हलाल ही खिलाएंगे। थोड़ा सा किसी स्टॉक में थोड़ा सा शक है, हम उसको छूते भी नहीं। अल्लाह अकबर। ये आप तमाम के तकवे की बात है, अल्लाह के डर की बात है। तो हमें ये सोचना चाहिए कि भूख और प्यास और शिद्दत की हालत में रहेंगे, अल्लाह ताला को हम पर रहम आएगा। हमने बारहा सुना होगा, मैं नहीं समझता कि किसी ने हम में से नहीं सुना होगा कि एक प्यासे कुत्ते को एक औरत जो जमाने में बदनाम है, जिसको लोग अच्छी निगाह से नहीं देखते, उसकी हरकतें ऐसी हैं, वो एक प्यासे कुत्ते को कुएं से पानी अपने मोजे से निकालती है। जब वो देखती है कि कुत्ता प्यासा है और उसकी जबान बाहर निकली हुई है, इसको एहसास हो गया है कि इसको पानी की जरूरत है, हालांकि जानवर है, वो कुत्ता है, भौंकता है, काटता है, अजनबियों को देखकर उनके पीछे दौड़ता है। उसकी प्यास और शिद्दत और उसकी भूख की वजह से ये तड़प रही है। इसने अपना मोजा निकाला, कुएं में डाला, उससे पानी निकाला और कुत्ते प्यासे को पिलाया। अल्लाह ताला को इतना इसका अमल पसंद आया कि अल्लाह ताला ने इसकी जो गलत हरकतें थी उसको साइड में रख दिया। ठीक है, तेरा कैरेक्टर सही नहीं था, तूने बहुत गुनाह किए, तूने मुझे नाराज करने वाले बहुत सारे काम किए हैं, लेकिन ये तेरा अमल मुझे पसंद आ गया। तूने जो कुत्ते पर रहम किया वो मुझे पसंद आ गया, उसकी प्यास का तेरे अंदर जो ख्याल पैदा हुआ वो मुझे पसंद है। मैं तेरे सारे गंदे अमाल को छोड़ रहा हूं साइड में, मैं तेरी मगफिरत का फैसला कर रहा हूं। अल्लाह अकबर। एक प्यासे कुत्ते को देखकर एक गलत कैरेक्टर वाली औरत को रहम आ रहा है। मेरे दोस्तों, इंसाफ से बताइए, अगर हम भूख और भूखे प्यासे रहेंगे, अल्लाह से हाथ उठाकर दुआएं मांगेंगे कि अल्लाह हम भूखे हैं, हम प्यासे हैं और सिर्फ तेरे लिए भूखे प्यासे हैं, अल्लाह इस उम्मीद पर भूखे प्यासे हैं कि आप हमें माफ करेंगे, हमारी गुज़िश्ता जिंदगी के जो गलत आमाल हैं आप उनको, उनकी तरफ नजर नहीं करेंगे। अल्लाह हम इसीलिए भूखे हैं कि आप हमारे साथ रहम का मामला करेंगे, करम का मामला करेंगे, आप हमें हमारी हमारी मगफिरत का फैसला करेंगे, हमें माफ करने का फैसला करेंगे। तो अल्लाह ताला क्यों हमारी तरफ मोहब्बत की निगाह से नहीं देखेंगे? जरूर देखेंगे, जरूर देखेंगे। इसलिए दोस्तों, इस शाबान के महीने को गनीमत जाने। जितने दिन गुजर गए, पास्ट इज पास्ट, उसके बारे में सोचने की जरूरत नहीं। अगर अच्छा गया है बहुत खुशी की बात है, अच्छा नहीं गया तौबा, तौबा के लिए शराइत है, सच्ची पक्की होनी चाहिए, आइंदा नहीं करने का अज़म पुख्ता होना चाहिए। और अगर हुकूकुल इबाद में कोताही हुई है, किसी से कुछ पैसा ले लिया, किसी को गाली दे दी, किसी को अल्लाह न करे थप्पड़ मार दिया, किसी को गाली दे दी, किसी को सामने तकलीफ पहुंचा दी, किसी को बुरा भला बोल दिया, उनसे माफी मांगनी होगी। अल्लाह कहते हैं मेरे बंदे का हक तुमने मारा है, उसका हक पहले अदा करो या माफ करवाओ, फिर तौबा करो, मैं तुम्हारी तौबा कबूल करता हूँ। तो तौबा में शर्मिंदगी होनी चाहिए, आइंदा नहीं करने का पुख्ता इरादा अज़म होना चाहिए, और जिस गुनाह में मुलव्विस है उसको फौरन छोड़ देना चाहिए अभी से।
छोड़ दे कि नहीं अल्लाह, नाफरमानी वाली जिंदगी बहुत हो गई, अब बस मैं अभी से छोड़ रहा हूँ, अभी से इरादा करता हूँ। रमज़ान का महीना आ रहा है, मग़फ़िरत का मौसम आ रहा है, उसमें मुझे अपना नाम लिखवाना है, मुझे जन्नत बटोरनी है, मुझे महल्लात में जाना है। और ये दुनिया की ज़िंदगी तो ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है, आखिरत की ज़िंदगी हमेशा हमेशा बाकी रहने वाली ज़िंदगी है, मुझे उसकी तैयारी करनी है, उसी की तैयारी के लिए हमें दुनिया में भेजा गया है। हम खाने कमाने के लिए नहीं आए, ये खाना कमाना ज़रूरत है, इस ज़रूरत को पूरा करेंगे और माल खूब कमाएंगे, हलाल कमाएंगे, मेहनत करेंगे, दिन रात करेंगे, सीखेंगे, लेकिन असल मकसद हमारा आखिरत है। मैं एक दो मिनट के लिए पॉज लेता हूँ। आवाज सुनाई दे रही है? कुछ डिस्टरबेंस नहीं, कुछ समझ में आ रहा हो, नहीं समझ में आ रहा हो? मैं चाह रहा था कि इंटरैक्टिव हो, लेकिन साथी बहुत ज्यादा है तो नहीं हो सकता। कोई कंफर्म करें, आवाज आ रही है? कोई कंफर्म करें। अच्छा, शायद किसी को परमिशन नहीं होगी, चलिए कोई बात नहीं। एक दो स्लाइड्स मुझे आपको दिखाने हैं, उसको देख लीजिएगा।
जी क्लियर आ रही है हजरत।
अच्छा अच्छा, ठीक है रफीक साहब, जज़ाकल्लाह। स्क्रीन नजर आ रही है?
जी आ रही है।
अच्छा, ये देखिए, रमज़ानुल मुबारक का महीना आता है, रमज़ानुल मुबारक के महीने से पहले शाबान का महीना आता है, शाबान का महीना रमज़ान की तैयारी के लिए आता है। ये फुल स्क्रीन नहीं आ रही है, चलिए। तो रमज़ानुल मुबारक के महीने में हम तमाम को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत का एहतमाम करना चाहिए। कोई साथी कंफर्म करे, ये स्लाइड नजर आ रही है?
जी आ रही है।
आ रही है।
नेकियों के लूटने का महीना है और हम सारे साथी जानते हैं कि इसमें एक का सत्तर मिलता है। इसका एक स्लाइड मैं आपको दिखाना चाहता हूं जिससे आपके होश उड़ जाएंगे। ये ऊपर आपको दिख रहा है 141 अल्फाबेट्स, उसके ऊपर सूरह फातिहा है, वो यहाँ स्क्रीन से गायब हो गया है। सूरह फातिहा में 141 अल्फाबेट्स हैं इंक्लूडिंग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और इसमें जो तशदीद वाले अल्फाबेट्स हैं जैसे रब्बिल आलमीन, रब में हम बा को दो बार पढ़ते हैं तो वो दो अल्फाबेट्स काउंट होते हैं। मैंने दो नहीं काउंट किए हैं, जहां जहां तशदीद है मैंने उनको एक ही अल्फाबेट काउंट किया है। अगर आप जितनी तशदीदें हैं सूरह पूरी सूरह फातिहा में उनको निकाल कर के काउंट करेंगे तो ये और ज्यादा अल्फाबेट्स हो जाएंगे। लेकिन मैंने उस रब्बिल आलमीन में बा को हम दो बार पढ़ते हैं, मैंने एक ही शुमार किया है, तो टोटल 141 अल्फाबेट्स होते हैं। और हम तमाम साथी जानते हैं कि रमजान में एक का सत्तर मिलता है। 141 alphabets into 70 is equal to 9870। अगर रमजान के महीने में कोई एक बार सूरह फातिहा पढ़ेगा, उसमें 141 अल्फाबेट्स हैं, तो एक अल्फाबेट्स की एक अल्फाबेट की एक नेकी और एक नेकी रमजान में सत्तर हो जाती है, सत्तर नेकियां। तो 141 alphabets into 70 is equal to 9800। अगर एक मर्तबा सूरह फातिहा पढ़ता है और पूरे रमजान के 30 रोजों में 30 दिन इसने 30 मर्तबा सूरह फातिहा पढ़ी, उसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 296100, दो लाख छियानवे हजार एक सौ। एक मर्तबा सूरह फातिहा पढ़ने से दो लाख छियानवे हजार एक सौ नेकियां। अल्लाहु अकबर। क्यों नहीं इसको गनीमत समझेंगे हम? अरे सेल लगती है, सब दौड़ पड़ते हैं। रमजान के महीने में आने वाले सेल लग रही है नेकियों की, खूब लूटें। इसीलिए हमारे सलफ में से बस के बारे में लिखा है कि पूरे रमजान में साठ साठ कुरान पढ़ते थे। अभी हाल के हजरत जी मौलाना मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाहि अलैह, कहते हैं कि मैंने 54, चौवन कुरान पढ़े पूरे रमजान में। अल्लाह अकबर, कितनी नेकियां लूट गए, लूट कर ले गए। अगर कोई रोजाना एक मर्तबा ऑफिस में काम पर चलते फिरते बाइक और कार राइड और ड्राइव करते हुए एक मर्तबा सूरह फातिहा रोजाना पढ़ लिया तो दो लाख छियानवे हजार एक सौ नेकियां भाई कहां मिलेंगी इतनी नेकियां? अब टोटल अल्फाबेट्स जो कुरान में है ये तीन लाख तेईस हजार सात सौ साठ अल्फाबेट्स हैं पूरे कुरान में। अगर किसी ने रमजान के महीने को गनीमत जान करके रोजाना एक पारा पढ़ लिया, तीस दिन में तीस पारे हो गए, तो उसने तीन लाख तेईस हजार सात सौ साठ अल्फाबेट्स पढ़े। एक अल्फाबेट पर एक नेकी मिलती है। अलिफ लाम मीम जब आप पढ़ेंगे ना तो अलिफ पर एक नेकी मिलती है, लाम पर एक नेकी मिलती है, मीम पर एक नेकी मिलती है। आम दिनों में तीस मिलेंगी, रमजान के महीने में एक का सत्तर, एक पर सत्तर। ये तीन लाख तेईस हजार सात सौ साठ अल्फाबेट्स को एक के सत्तर में रमजान की वजह से आप मल्टीप्लाई करो, दो करोड़ छब्बीस लाख तिरसठ हजार दो सौ नेकियां, two crore twenty six lakh sixty three thousand and two hundred हसनात। अल्लाह अकबर। एक कुरान पढ़ने की वजह से भाई इतनी नेकियां मिलेंगी। माशाल्लाह, हम लोग इन्वेस्टमेंट का प्लान करते हैं ना कि रोजाना हम इतना इन्वेस्ट करेंगे। जमीर भाई ने कितना अच्छा प्रेजेंटेशन पेश किया, कितनी अच्छी प्लान बताया, और बहुत सारे साथी हमारे रेगुलर स्पीकर्स आते रहते हैं, गेस्ट स्पीकर्स आते रहते हैं, कितनी अच्छी अच्छी स्ट्रेटजीज वो बताते हैं कि रोजाना आप इतना इन्वेस्ट करो, मंथली इतना इन्वेस्ट करो, महीने में इतना हो जाएगा, मल्टीप्लाई अगर प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगी तो इतना हो जाएगा, साल में इतना हो जाएगा, दस साल की प्लानिंग करोगे इतना हो जाएगा। भाई दस साल की प्लानिंग रमजान के महीने की करो ना, दस साल रमजान के एक कुरान पढ़ लोगे भाई कितनी नेकियां, कैलकुलेट करो, आपके कैलकुलेटर्स फेल हो जाएंगे। अरे इतने गुनाह तो हम पूरी जिंदगी नहीं कर सकते साहब। इसको गनीमत जाने रमजान के महीने को, नेकियां लूटें और एक एक पल भी हमारा जाया नहीं होना चाहिए। कौन दो करोड़ गुनाह करेगा भाई? लूटो लूटो, ये लूटने का मौसम है।
रोजाना की पांच फर्ज नमाजें, एक का सत्तर मिलता है, तीस दिन की एक सौ बीस नमाजें, एक फर्ज अदा करोगे सत्तर फराइज के बराबर, एक नफल अदा करोगे एक फर्ज के बराबर। फाइन टू थर्टी, तीस दिन की रोजाना की पांच नमाजें, एक सौ बीस नमाजें हो गई, एक सौ बीस into one twenty into seventy करो, आठ हजार चार सौ फर्ज नमाजें पढ़ने का सवाब सिर्फ इस रमजान के महीने में लूटोगे भाई। सुन्नत और नफल रोजाना फर्ज नमाज से पहले और फर्ज नमाज के बाद जो सुन्नतें और नफल होती हैं, फर्ज नमाज से, फजर की फर्ज नमाज से पहले दो रकत सुन्नत, जुहुर की चार रकत से पहले चार रकत सुन्नत मुअक्किदा, बाद में दो रकत सुन्नत और फिर दो रकत नफल, असर से पहले की चार रकत सुन्नत गैर मुअक्किदा और फिर मगरिब के बाद की दो रकत सुन्नत मुअक्किदा, दो रकत नफल, ईशा से पहले चार रकत सुन्नत गैर मुअक्कदा, ईशा के बाद दो रकत सुन्नत, दो रकत नफल, तीन रकत वाजिब, दो रकत नफल, ये टोटल हुए थर्टी वन रकात, इकतीस रकात हुई, जो सिर्फ फर्ज नमाजों से पहले, फर्ज नमाजों के बाद। रमजान के महीने में क्या करना है? अजान हुई, दुकान बंद, लैपटॉप बंद, सीधे मस्जिद, चार सुन्नत पढ़ लेंगे, दो सुन्नत पढ़ लेंगे, फर्ज नमाज के बाद फौरन हाथ धो के बाहर नहीं आएंगे, हाथ झाड़ के वहीं बैठेंगे, दो रकत पढ़ेंगे, चार रकत पढ़ेंगे, जितनी नफिल है जितनी सुन्नतें हैं पूरी पढ़ेंगे। सिर्फ इतने पढ़ लोगे, एक दिन में इकतीस रकात होती हैं, तीस दिन की इकतीस नमाजें, नौ सौ तीस। और ये सुन्नत और नफिल वो हैं जिनका फर्ज के बराबर दर्जा मिलेगा। रोजाना की इकतीस पढ़ लोगे, तीस दिन की हो जाएंगी नौ सौ तीस। ये नौ सौ तीस रकातें फर्ज नमाज के बराबर सवाब मिलेगा भाई। अल्लाह अकबर। इसको समझिए, इसको गनीमत जानिए और इसको पकड़ने की कोशिश कीजिए। जैसे हम बॉटम फिशिंग करते हैं ना, कि पहले इस स्टॉक को पकड़ लिया जाए, जब जूम हो रहा हो उसी वक्त पकड़ लिया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट बुक कर सकें। ऐसे रमजान का महीना आ रहा है मेरे भाइयों, अभी से पकड़ लो इसको। कहाँ मिलेगा इतना सवाब, ये गुजर जाएगा महीना तो। और ये लास्ट कंक्लूजन है, मैं इस बात, इस स्लाइड को आपको दिखा के अपनी बात खत्म करूंगा।
कहीं ज़्यादा ना हो जाए। और उम्मीद करता हूँ कि हमारा ये सेशन मेरे लिए, आपके लिए, तमाम के लिए फ़ायदेमंद होगा। एक बात तय कर लीजिए रमज़ान के महीने में कि दो काम हमको करने हैं, नमाजें नहीं छोड़नी, न फ़र्ज़ न सुन्नत नफिल। मैं ये जो सुन्नत आपको बयान कर रहा हूँ, जो नमाजों की रकातों की क्वांटिटी मैं आपको बता रहा हूँ, तादाद बता रहा हूँ, वो तहज्जुद, इशराक, चाश्त और अवाबीन, इन चार नमाजों को छोड़कर एक्सक्लूड करके बता रहा हूँ भाई। अगर तहज्जुद भी पढ़ लोगे, फ़र्ज नमाज के बाद आधा घंटा तिलावत के लिए बैठोगे, फजर की इशराक का वक्त हो जाए इशराक पढ़ लोगे, थोड़ी देर आराम कर लोगे, ऑफिस जाने से पहले, काम पर लगने से पहले, औरतें अपने घर के काम में लगने से पहले उठेंगी और नौ बजे के आसपास चाश की नमाज पढ़ लेंगी। मगरिब के बाद दो रकत सुन्नत, दो रकत नफिल पढ़नी है, छह रकत पढ़ लेंगे, अवाबीन हो जाएगी। उसको मैंने यहाँ शुमार नहीं किया है, वो आप कैलकुलेट कर लेना, वो तो और ज्यादा आगे चला जाएगा। इतना सवाब लूटेंगे हम। और एक तो आपको ये करना है रमजान के महीने में कोई सुन्नत नहीं छोड़नी, कोई फर्ज नहीं छोड़नी, कोई नफिल नहीं छोड़नी। दूसरा, चलते फिरते उठते बैठते कुछ ना कुछ पढ़ते रहना है। सूरह फातिहा आती है, सूरह फातिहा पढ़ना है, कुरान आता है कुरान पढ़ना है। आजकल तो माशाल्लाह डिजिटल जमाना है, फोन्स में कुरान के ऐप्स मिल जाते हैं, आप डाउनलोड करें पढ़ें। और नहीं पढ़ सकते, चलते फिरते पढ़ना चाहते हैं, देख करके नहीं पढ़ सकते, जो आपको याद है पढ़ें। कुछ नहीं आता, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, बस एक का सत्तर मिलता रहेगा। वो सब मैंने इसमें शुमार नहीं किया है। मैंने मैं आपको सिर्फ फर्ज नमाजों की रकातों की तादाद और सिर्फ एक अल्फाबेट कुरान का पढ़ने से आपको क्या मिलेगा वो बता रहा हूं। हमारे होश उड़ जाएंगे भाई, इस पर अमल कीजिए। और मैं कंक्लूड कर रहा हूं, मैं आखिरी स्लाइड आपको दिखा रहा हूं। देखिए माशाल्लाह हमारे दरमियान हमारे हमारे जो टीचर्स हैं कितने अच्छे अच्छे लोग हैं माशाल्लाह। हमारे डॉक्टर साहब के तो क्या ही कहने, हमारे शादाब भाई हैं माशाल्लाह, कितना दर्द दिल रखते हैं। अभी माशाल्लाह ज़मीर भाई की न्यू एंट्री हुई है, अल्लाह ताला उनकी वालिदा की शायद तबीयत कुछ नासाजी के बारे में बता रहे थे, अल्लाह ताला उनकी वालिदा को सेहत आजिला कामिला मुस्तमिर्रा दाइमा अता फरमाए और उनका साया ज़मीर भाई पर अल्लाह ताला तादेर कायम और दाइम फरमाए। तो हमारे दरमियान ये कितने अच्छे अच्छे लोग हैं। मैं आप तमाम साथियों से गुजारिश करता हूं कि वो लोग हैं, और भी बहुत सारे साथी हैं, पूरी एडमिन की टीम है, मैं माफ़ी चाहता हूं सबका नाम नहीं ले सकता। तो और कितने अच्छे लोग हैं, इनकी सोच कितनी अच्छी है, ये माशरे के लिए, सोसाइटी के लिए कुछ कर रहे हैं। ज़मीर भाई रात में वादा करते हैं, सुबह दे देते हैं।
बावजूद है कि 18 इयर्स की इनकी एक्सपीरियंस है, इनकी और दूसरी मसरूफियात हैं, हमारे लिए कोई सवाल कर रहा है फ़ौरन रिप्लाई कर रहे हैं, वो सारे रिप्लाई कर रहे हैं, सबको वो चाहते हैं कि सब पैसा कमाएं, उनकी मईशत अच्छी हो, उनकी इकोनॉमी अच्छी हो, वो तरक्की करें। ऐसी सोच वाले लोग माशाअल्लाह बहुत हैं, हीरे हैं उम्मत में, तलाश करने की ज़रूरत है। मैं आप तमाम साथियों से कहता हूं कि इनकी स्ट्रैटेजीज को, इनके ज़िंदगी गुजारने के तरीक़े को फॉलो करें। ये क्या कर रहे हैं, इनकी सोच क्या है, ये क्या चाहते हैं, उस सोच को हम हमारी ज़िंदगी में अप्लाई करें। हमें भी कुछ करना है, हम सीखे हैं, हमें भी सिखाना है, हमें भी दूसरों की मदद करनी है, हमें भी माल कमाना है, खैरात करना है, सदका करना है, इंसानियत की भलाई के लिए काम करना है। तो माशाअल्लाह अल्लाह ताला इन तमाम की खिदमत को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला इन तमाम को तमाम ग्रुप के मेंबर्स की तरफ से जज़ाए खैर अता फरमाए। तो एक इन्वेस्टर्स जो होते हैं माशाअल्लाह स्टॉक मार्केट में, वो तीन दर्जे के जैसे होते हैं। एक प्रोफेशनल इन्वेस्टर है, वो माशाअल्लाह जैसे हमारे बहुत सारे साथी हैं जिनके मैंने अभी नाम जिक्र किए, वो प्रोफेशनल वे में इन्वेस्ट करते हैं और उनके प्रॉफिट्स बहुत होते हैं, उनका एक्सपीरियंस बहुत ऊंचा होता है। और एक होता है बिगिनर, अभी आया ग्रुप में मैसेज डाल दिया, ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसमें एंट्री लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, इससे एग्जिट होना चाहिए नहीं होना चाहिए। जबकि बार बार हमारे तमाम ग्रुप के एडमिन हजरात कहते रहते हैं कि एंट्री एग्जिट वाला मत पूछो। बहुत सारे साथी कितने अच्छे अच्छे प्रेजेंटेशंस लेके आए, कैसे समझा रहे हैं कब एंटर होना है कब नहीं होना है, कैप्सूल वन है, कैप्सूल टू है, माशाल्लाह कैप्सूल थ्री आने वाली है। ज़मीर भाई ने इतना अच्छा प्रेजेंटेशन हमारे सामने रखा, वो एंट्री कैसे लेनी, एग्जिट कब करना, सब कुछ बताया। फिर भी नए बिगिनर्स आते हैं, ग्रुप में मैसेज डाल देते हैं कि एंट्री लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, एग्जिट होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो बिगिनर्स हैं। कुछ लोग होते हैं छह महीने एक साल से ट्रेड कर रहे हैं, कुछ हल्का सा उनको एक्सपीरियंस हो गया। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब इहया उल उलूम में लिखते हैं कि इसी तरीके से रोज़े के भी तीन दर्जे हैं। एक नंबर वन अवाम का रोज़ा, जैसे हमारे बिगिन बिगिनर्स होते हैं ट्रेड में, स्टॉक मार्केट में, अवाम का रोज़ा। अवाम का रोज़ा क्या है? भूखे रहे, प्यासे रहे, सारा दिन भूखे रहे, सारा दिन प्यासे रहे। रमजान का महीना है, रोज़े की हालत में है, हम भूखे रहेंगे, हम प्यासे रहेंगे। और जो एक तो खाना पीना भी नहीं है, और दूसरा जो जायज़ बीवियां हैं उनके करीब नहीं जाना है, उनसे ताल्लुकात नहीं कायम करने हैं, ये अवाम का रोज़ा है फर्स्ट कैटेगरी का। कुछ रोज़े होते हैं खवास, खास लोगों के रोज़े। ये क्या करते हैं, खाने पीने से भी दूर रहते हैं और नफसानी जो ख्वाहिशात हैं उस नफ्स को भी कंट्रोल में रखते हैं, और साथ साथ कान, हाथ, आंख, ज़बान, पैर और बाकी आज़ा, इनसे जो गुनाह होते हैं, इन तमाम उज़ू को, आज़ा को गुनाहों से रोकते हैं, बुरी बातों से रोकते हैं। ये ख़ास लोगों का रोज़ा होता है। जैसे कुछ ट्रेडर्स, कुछ इन्वेस्टर्स हल्की एक्सपीरियंस होने के बाद में कुछ नफ़ा ज़्यादा कमा लेते हैं, बिगिनर्स कुछ थोड़ा थोड़ा ही कमाते हैं, सीट्स में कर लेते हैं। एक साल छः महीने का एक्सपीरियंस, दो साल का एक्सपीरियंस, तीन चार साल का एक्सपीरियंस, कुछ ज़्यादा प्रॉफिट बुक कर लेते हैं माशाल्लाह। और तीसरे लोग होते हैं रोज़ा रखने वाले अखसुल ख़ास। ये वो लोग होते हैं, इनका रोज़ा ऐसा होता है कि ये भूखे प्यासे भी रहते हैं, नफसानी ख्वाहिशात से भी बचते हैं और हाथ, कान, ज़बान, पैर, इनसे जो गुनाह होते हैं, इनसे जो बुराइयां होती हैं, बुरी बातें होती हैं, उनसे भी बचते हैं। साथ साथ ये अपने दिल को दुनिया की फिक्र से, बुरे ख्यालात से फेंक देते हैं निकाल कर, और सिर्फ और सिर्फ हक की ज़ात की तरफ मुतवज्जह होते हैं। ज़ात हक के सिवा किसी दूसरे की तरफ ये तवज्जो ही नहीं करते। इनका दिल ऐसा होता है। ये कुछ वी वी आई पीस और प्रोफेशनल इन्वेस्टर्स जो प्रॉफिट बुक करते हैं, इतना ज्यादा प्रॉफिट का परसेंटेज उनका होता है, इतनी मेहनत उन्होंने की हुई होती है। इसी तरीके से कुछ लोग उलमा, सुलहा, अल्लाह के ख़ास बंदे, वो भूखे प्यासे भी रहते हैं, अपने बॉडी पार्ट्स को गुनाहों से भी रोकते हैं, साथ साथ अपने दिल में बुरे ख्यालात को भी आने नहीं देते। दुनिया के ख्यालात, दुनिया की फिक्रें, उनको भी अपने दिल में हल्की सी जगह भी नहीं देते। मैं गुजारिश करूंगा इस बात को कहते हुए कि रमज़ान का महीना आ रहा है, आपको अगर बात समझ में आई है तो कितना अहम महीना है, उसकी तैयारी हमें अभी से करनी है। उसके लिए मैं डॉक्टर साहब से गुजारिश करता हूँ कि रमज़ान के महीने के लिए हो सके तो सिर्फ मार्केट आवर्स में ग्रुप को ओपन रखें, और हो सके तो ईशा के बाद एक तरावी के बाद एक आध घंटे के लिए कुछ वक्त के लिए किसी को कोई सवाल करना हो, कुछ पूछना हो तो बस इतने इतने ही घंटों के लिए अगर ग्रुप को ओपन रखा जाए। मेरी गुजारिश है तमाम एडमिन हजरात से भी और डॉक्टर साहब से भी कि इतने वक्त के लिए बस इसको ओपन रखा जाए। कहीं ऐसा ना हो कि हम इस महीने में भी सुबह से शाम तक, सुबह से शाम तक stock buying, selling, buying, selling करें, ज़रूर करें, आपको कोई रोक नहीं रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि पूरी तवज्जो इसी की तरफ हो जाए, फ़ोन ही में मगन रहें और नेकियां जो लूटनी है उसमें हमारा वक्त ज़ाया हो जाए और हम नेकियां कुछ लूट ना सकें और ये रमज़ान का महीना चला जाएगा, तो इसको पाने के लिए पूरे इलेवन मंथ्स इंतज़ार करना पड़ेगा। मेरी ये गुजारिश है। तो हम प्रोफेशनल इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, प्रोफेशनल ट्रेडर बनना चाहते हैं, तो इसी तरीके से हमें रमज़ान के महीने के रोज़े में भी प्रोफेशनल साइम बनना चाहिए, प्रोफेशनल रोज़ेदार बनने की कोशिश करनी चाहिए। हम आ, हम नफसानी ख्वाहिशात से भी बचेंगे, खाने पीने से भी बचेंगे और हमारे जिस्म के बॉडी पार्ट्स को हम गुनाहों से भी रोकेंगे और ज़बान से किसी के बारे में कुछ गलत, झूठ, ग़ीबत वगैरह भी नहीं करेंगे और हम अपने दिलों को भी अल्लाह की मोहब्बत से लबरेज़ करने की कोशिश करेंगे। जज़ाकुमुल्लाह। एक घंटे से कुछ ज़ायद वक्त हो गया है। मैं चाह रहा था कि कुछ और अच्छे अंदाज में पूरा पीपीटी प्रेजेंटेशन कुछ अच्छे अंदाज में आपके सामने पेश करने की कोशिश करूं, लेकिन मैं गुज़िश्ता चंद दिनों से इतना बिजी था कि मैं कुछ नहीं कर पाया। कल भी मैंने डॉक्टर साहब से गुजारिश की थी कि मेरे पास वक्त कम है और मैं पूरी तैयारी नहीं कर पाया और इसके लिए मैं माज़रत ख्वाह हूँ।
जी जी जी
इंशाअल्लाह अगर रमज़ान के शुरू होने से एक दो दिन पहले का भी कुछ वक्त मिल गया तो इंशाअल्लाह और अच्छे अंदाज में आप हज़रात के सामने चंद बातें लाने की मैं कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं कि आपको आज की बातें कुछ समझ में आई होंगी और दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हमारे जुड़ने को कबूल फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए।
आमीन आमीन आमीन।
It's up to you doctor साहब।
जी, मैं मुफ्ती साहब से यही गुजारिश करना चाह रहा था कि माशाल्लाह ये तो आपने एक सीरीज के तहत part one and part two Ramzan का कर दिया। बहुत हमारे लिए बड़ी खुशी होगी और ज़रूरत भी है कि अगर आप रमज़ान के शुरू होने से ठीक दो दिन पहले एकेडमी पे आकर रात के टाइम पे दस बजे से जैसे कि कुछ एक डेढ़ दो घंटे अगर आप बता देंगे तो बहुत ज़्यादा रहेगा, क्योंकि जैसे कि एक एग्जाम के लिए हम तैयारी करते हैं पूरे साल और एग्जाम से ठीक एक दो दिन पहले हम रिवीजन करते हैं, तो अगर आप रिवीजन भी करा देंगे तो मैं तो समझूंगा कि आपका हमारे ऊपर बहुत बड़ा एहसान हो जाएगा इंशाल्लाह मुफ्ती साहब।
नहीं डॉक्टर साहब, ये आपका एहसान है कि हम गुनहगारों को तमाम साथियों से जोड़ रहे हैं, कुछ कहने का मौका दे रहे हैं।
अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं, वैसे आप पूरे काबिल तालीम और काबिल इल्म और माशाल्लाह इतने क़ुव्वत के साथ आप आते हैं और हमारे सेशंस को एकदम जो है ना जान भर देते हैं अपने इल्म से। अल्लाह आप लोगों के बोलने को, हमको सुनने को, सबको कबूल करे। मुफ्ती सबील साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप आए।
आमीन आमीन।
तो इंशाल्लाह आप अगर इजाज़त दें हम लोग भी दोबारा सुनना पसंद करेंगे। शाम के वक्त ज़रा मुनासिब भी रहेगा, माशाल्लाह काफ़ी सारे लोग भी जुड़ते हैं, तो कोशिश करें कि ईद से सॉरी रमज़ान के क्या बोलते हैं शुरुआत से दो दिन पहले एक सेशन और आप एक हमारे लिए कर दें इंशाल्लाह।
जी जी
ठीक है,
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह डॉक्टर साहब।
ठीक है, जज़ाकल्लाह। आज कोई क्वेश्चंस नहीं लेंगे और क्वेश्चंस का अगर ज़रूरत पड़ी तो हम एडमिन पैनल में पूछ कर क्वेश्चंस के लिए क्या है क्या नहीं, इसके हिसाब से हम आपको या किसी और जो दीगर हमारे जो उलमा कराम हैं उनसे भी हम एक सेशन रखवाएंगे। ठीक है, जज़ाकल्लाह mufti shabeel साहब, आपके जुड़ने को और हमारे सुनने को अल्लाह खूब कबूल फरमाए।
जी आमीन। जज़ाकल्लाह।
जज़ाकल्लाह खैर। आप दुआ पढ़ रहे हैं, सेशन को एंड कर देंगे इंशाअल्लाह।
सुब्हानअल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
वालेकुम।
वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।